जड़ते बालों से चुटकारा पाने के लिए डायट में शामिल करें ये विटामिन्स मजबूत, घना और सुन्दर बाल हर किसी की परसनाल्टी को बढ़ाने का काम करता है और आपकी कॉंट्पिडेंस को भी बढ़ाता है सिर्फ महंगे ब्यूट्य प्रोडक्स या हैर मास्क आपके बालों की ग्रोथ को बढ़ाने के लिए काफी नहीं है परियाप्त पोशक तत्व को नहीं लेने पे भी बाल जड़ सकते है इसलिए हमें हेल्दी डायेट लेना चाहिए और बाडी को डिटॉक्सिफाई करने में मदद करता है बाल जड़ने का मुख्य कारण पोशन और विटामिन्स की कमी से भी हो सकता है आईए जानते हैं कि कौन से विटामिन्स फादेमंद होते हैं जो बालों को हेल्दी और स्ट्रॉंग बनाये रखने में मदद करता है नमस्कार दोस्तों सौगत है आप सबका सेहत का ग्यान में सेहत से जुड़ी जानकारी जाने के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को दबा दीजिए आगे की नोटिफिकेशन के लिए चलिए विडियो स्टार्ट करते हैं पहला विटामिन्स ए बाल ज़डने का कारण कई बार पॉलिशन और जेनेटिक हो सकता है इसके अलावा विटामिन्स ए की कमी की वज़े से बाल ज़ड सकते है विटामिन्स ए सीबम का उत्पादन करता है जो बालों को मॉस्टराइज करने में मदद करता है उन्हें हेल्दी रखता है गाजर, कद्दू, पालक, डेरी प्रडक्ट्स, अंडे विटामिन्स ए से भरपूर होते है जिसे आप अपने डेली रूटीन में शामिल कर सकते है दूसरा विटामिन बी विटामिन बी और बायोटीन में फैट और कार्बोहेड्रिड्स की भरपूर मात्रा होती है जो बालों की ग्रोथ को बढ़ाने में इंपॉर्टेंट होता है अखरोट, मीट, मचली, गोभी, पीनट, मश्रूम और हरी सबजियां इन सब में विटामिन्स बी की मात्रा भरपूर मात्रा में होती है और हरी सबजियों में विटामिन B की भरपूर मात्रा होती है तीसरा विटामिन C अगर आप नीम्बू जूस भी पीते हैं तो इतना ही काफी है नीम्बू में एंटी ओक्सिडेंट होता है जो आईरेन अब्जर्व को बढ़ाता है और कोलेजन को प्रड्यूस करने में मदद करता है स्टाववेरी, अमरूद, आम, टमाटर, पपीता और अन्यखटे फलो में विटामिन C की भरपूर मात्रा होती है चौथा विटामिन D एलोपेसिया का मुख्य कारण विटामिन D की कमी है एलोपेसिया में आपके बाल जरूर से ज़ादा ज़ड़ने लगते है इसलिए विटामिन D की कमी को पूरा करने के लिए रोजाना थोड़ा देर सुबा की धूप लेनी चाहिए इसके अलावा विटामिन D की कमी को पूरा करने के लिए फैटी फिश, कोर्ड लिवर, आईल, मश्रूम का सेवन कर सकते हैं पाच्वा विटामिन E विटामिन E में एसेंसिल एंटी आक्सिडेंट होते हैं जो बालों को मजबूत बनाते हैं अब स्कैल्प में विटामिन E, आईल और कैप्सूल लगा सकते हैं ये बलड सर्कूलेशन को बहतर बनाने में मदद करता है और बालों को रिपेर करने में भी मदद करता है पीनट, पालक, ओलिव ऑईल और ब्रॉकली जैसे चीजे आपके स्कैल्प को बहतर करने में मदद करता है अगर इनफॉर्मिशन आपको पसंद आई है तो जादस जादा लोगों को शेर करिए और हमारे चैनल को सबस्क्राइब करिए थैंक्स पर वाचिंग सेहत का ग्यान